हे गाइस, कैसे हो? तो गाइस आज के इस नए वीडियो में मैं आप सबका स्वागत करता हूँ। गाइस आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले सीपीएल के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Saint Kitts and Nevis Patriots versus Barbados Tridents, इन दोनों टीम के बीच में। तो गाइस ये मैच 25 अगस्त को शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होने वाला है। फिर से एक दिन का गैप रखा गया है सीपीएल के शेड्यूल में। और गाइस अब जो नेक्स्ट मैच होगा, मतलब ये जो नेक्स्ट मैच होने वाला है वो एक न्यू वेन्यू पे होने वाला है। त्रिनिदाद में ही मैचेस होंगे, बट एक न्यू वेन्यू पे मैच होगा, पोर्ट ऑफ स्पेन त्रिनिदाद, क्योंकि जो पिछले मैचेस हुए थे वो टोरोबा त्रिनिदाद में हुए थे और अभी नेक्स्ट कुछ मैचेस होंगे वो पोर्ट ऑफ स्पेन त्रिनिदाद में होंगे। तो वैसे एक ही सिटी में सारे मैचेस अरेंज करे हुए सीपीएल ने, क्योंकि ज़्यादा ट्रैवलिंग नहीं करवाना चाहते प्लेयर्स को कोविड नाइन्टीन की वजह से। तो हमें अब न्यू पिच देखने को मिलेगी, फ्रेश पिच में देखने को मिलेगी और हमें बल्लेबाज गेम में आते हुए दिखने वाले हैं। तो चलो गाइस बात करेंगे दोनों टीम्स के रिसेंट मैचेस के बारे में, रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में। प्लस मैं आपको my eleven circle और ड्रीम इलेवन की टीम दूंगा। और गाइस हम लोग उन प्लेयर्स पे फोकस करेंगे जो ग्रैंड लीग के लिए बेस्ट हो सकते हैं। तो चलो गाइस आगे बढ़ते हैं। गाइस अगर आप लोगों ने हम तक हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया होगा तो आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जल्दी से ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैच से पहले जो भी अपडेट होगा मैं आपको Telegram Channel पे ही दूंगा, इसलिए आपको Telegram Channel ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलो गाइस आगे बढ़ते हैं। जैसे मैंने टाइम और डेट तो ऑलरेडी आपको बता दिया है गाइस, वेन्यू भी मैंने बता दिया, Port of Spain Trinidad. Pitch report की बात करें तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है पिच रिपोर्ट इस मैच के लिए, क्योंकि न्यू पिच यूज होने वाली, न्यू पिच छोड़ो गाइस, पूरा न्यू ग्राउंड ही यूज होने वाला है। पिच रिपोर्ट मोस्टली बैट्समैन को ये पिच फेवर करती है, जो हम लोगों ने पिछले कुछ दस मैचेस देखे अलग पिच पे अलग ग्राउंड पे, वहाँ पे मोस्टली स्पिनर्स को, स्लो बॉलर्स को हेल्प मिल रहा था और बैट्समैन बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे थे। बट हमें इस न्यू ग्राउंड पे, इस न्यू ग्राउंड पे बैट्समैन अच्छा करते हुए दिखेंगे कंपेयर टू स्लो बॉलर्स और स्पिनर्स। तो मज़ा आएगा गाइस, अभी बल्लेबाजी देखने में मज़ा आएगा, क्योंकि इतने टाइम हम लोगों ने गेंदबाजी देखी, अब हम लोग बल्लेबाजी देख सकते हैं, अच्छी खासी बल्लेबाजी देख सकते हैं। तो इस यहाँ पे टोटल मैचेस अब तक पाँच हुए पिछले सीजन के, अगर देखो 2019 के तो टोटल पाँच मैचेस यहाँ पे खेले गए थे, जिसमें से बैट फर्स्ट ने तीन मैचेस तो बैट सेकंड ने दो मैचेस जीते, तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। उसके बाद हाईएस्ट स्कोर देखो तो 191 का हाईएस्ट स्कोर रहा था गाइस यहाँ पे, तो देख सकते हो आई थिंक 171 का हाईएस्ट स्कोर पिछले ग्राउंड पे था और 191 का हाईएस्ट स्कोर इस ग्राउंड पे। यहाँ से पता चल जाता है कि यहाँ पे बल्लेबाजी अच्छी हो सकती है। लोएस्ट स्कोर 134 का, और वहाँ पे लोएस्ट स्कोर था 111 का। तो गाइस टोटल विकेट्स यहाँ पे 57 गिरे थे पिछले सीजन में, जिसमें 33 फास्ट ने निकाले थे तो स्पिन ने 22 निकाले थे। जो स्पिनर ने 22 निकाले थे गाइस उसमें क्वालिटी स्पिनर्स थे, लाइक इमरान ताहिर, इन जैसे क्वालिटी स्पिनर्स ने विकेट्स यहाँ पे मोस्टली निकाले हुए थे, तो ये भी ध्यान में लेके चलना। और गाइस पिछले सीजन में जो प्लेयर्स खेल रहे थे सीपीएल में वो बेटर क्वालिटी के थे, अच्छे स्टैंडर्ड के साथ खेल रहे थे। इस सीजन ज़्यादा अच्छे प्लेयर आपको नहीं मिल रहे, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स कोविड नाइन्टीन की वजह से आए नहीं, उसमें साउथ अफ्रीका का कोई भी प्लेयर नहीं आया बिकॉज ऑफ कुछ उनके कोविड नाइन्टीन के इशू की वजह से। तो इसी वजह से गाइस इस सीजन में हम लोगों को गेंदबाजी थोड़ी बेटर दिख रही है और बल्लेबाजी थोड़ी सी वीक लग रही है, बट फिर भी हम लोगों को इस मैच में और इस पिच पे, इस ग्राउंड पर अच्छी बल्लेबाजी देखने को मिलने वाली है।
तो guys average first inning score यहाँ पे देखो तो 167 का एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है, तो मतलब बहुत बड़ा है गाइस, और एवरेज टोटल स्कोर 160 का है। तो गाइस रन बहुत बनेंगे, तो ध्यान लेके चलना और अपने टीम में अच्छे बैट्समैन को रखो और अच्छे क्वालिटी बॉलर्स को रखो, तो फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि क्वालिटी बॉलर जरूर कोई भी पिच हो विकेट जरूर निकालता है। लाइक इमरान ताहिर, इमरान ताहिर को कोई भी पिच दे दो वो आपको विकेट जरूर निकाल के देगा। तो क्वालिटी स्पिनर्स रखो और क्वालिटी बैट्समैन जरूर रखना। तो चलो गाइस अब हम लोग बात करने वाले दोनों टीम के बारे में। स्टार्ट करेंगे हम लोग Saint Kitts and Nevis Patriots से। तो guys Saint Kitts and Nevis Patriots का सीपीएल अब तक अच्छा नहीं गया है, तीनों के तीनों मैचेस वो हार चुके हैं, एक भी मैच में उनको विन नहीं मिला हुआ है क्योंकि उनके बल्लेबाज अच्छा नहीं कर रहे। जो उनके बेस्ट प्लेयर्स है क्रिस लिन और एविन लुइस, दोनों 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 तीनों मैचेस में उतना इंप्रेसिव परफॉर्मेंस नहीं दे पाए कि उनकी टीम जीत पाए। बट कम अब देख सकते हैं कि इस ग्राउंड पे हम लोग को इन दोनों में से कोई ना कोई एक बंदा अच्छा करता हुआ दिख सकता है, क्योंकि ये पिच इन दोनों बंदों को सूट जरूर करेगी। और हम लोगों ने जैसे देखा इवन लुइस के दो मैचेस पिछले, जिसमें उन्होंने एक मैच में थर्टी, एक मैच में ट्वेंटी नाइन रन तो अच्छे फॉर्म में आते हुए दिख रहे हैं, बट बड़ा स्कोर नहीं कर पा रहे, तो शायद अगला मैच उनके लिए होगा और वो बड़ा स्कोर कर सकते हैं। उनके साथ गाइस क्रिस लिन जो ओपनिंग करेंगे उनके साथ, जिनका स्टार्ट तो उनको जरूर मिल रहा है गाइस, हर मैच में वो एक दो चौके एक, एक आधा छक्का लगा रहे, बट बड़ा रन कन्वर्ट करने में उनको, उनको भी कामयाबी नहीं मिल रही है। तो आशा करते हैं कि अगली मैच में वो हम लोगों को बड़ा स्कोर करते हुए दिखेंगे। तो गाइस ये दो प्लेयर्स बहुत बड़ा फैक्टर होने वाले अगले मैच के लिए, इनको पिच शूट करेगी और ग्रैंड लीग के लिए बहुत तगड़े ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। उसके बाद जोशुदा सिल्वा पहली मैच खेले 41 रन 41 बॉल्स, सेकंड मैच में इनको चांस नहीं मिला, से थर्ड मैच में एक रन चार बॉल में, तो इनको शायद ड्रॉप कर सकती है टीम, कोई बड़े हिटर को ले सकती है या फिर इनके साथ कंटिन्यू कर सकती है। बेन डंक चार पे खेलते हैं, पहले दो मैच इनको ठीक ठाक गए थे, बट थर्ड मैच में पाँच रन ग्यारह रन, पाँच रन ग्यारह बॉल में, तो अच्छे प्लेयर है, ये भी कंटिन्यू करेंगे, चार पे अच्छा करते हुए दिख जाएंगे और स्मॉल लीग के लिए अच्छे ऑप्शन होने वाले हैं। दिनेश रामदीन पहले दो मैच में उतना अच्छा नहीं किया, बट थर्ड मैच में जरूर अच्छा किया था, 46 रन 35 बॉल में, और इस ग्राउंड पे इनके स्टैट्स भी अच्छे हैं, इस ग्राउंड पे अच्छा स्कोर कर लेते हैं। कायरन पॉवेल पहले दो मैचेस नहीं खेले, सेकंड थर्ड मैच में जब चांस मिला तो सेवन रन नाइन गेंदों में, शायद कंटिन्यू करेगी या फिर इनको रिप्लेस भी टीम कर सकती है, इनके पास उतने अच्छे बल्लेबाज है नहीं तो शायद इनके साथ चली जाए। सोहेल तनवीर पहला मैच खेले सोलह रन बनाए, सेकंड मैच में इनको चांस नहीं मिला, थर्ड मैच खेले तो पाँच रन बनाए, तो शायद ये कंटिन्यू करेंगे और हम लोगों को छः पाँच छः नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए मिल जाएंगे। रयाद इमरीट गेंदबाजी से बहुत अच्छा कर रहे हैं, पहले मैच में बल्लेबाजी नहीं मिली, सेकंड मैच में सत्रह रन तो थर्ड मैच में दस रन बनाए। बाकी नीचे जो प्लेयर्स आपको मिल जाएंगे आपको मोस्टली गेंदबाजी से पॉइंट्स देने वाले हैं। तो गाइस बेंच बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो बॉलिंग सेक्शन पे आपको कुछ ऐसे प्लेयर्स मिल जाएंगे। शेल्डन कॉटरेल जिनका अब तक उतना ठीक नहीं गया, पहले दो मैचेस में जरूर उनको तीन विकेट्स मिले, बट थर्ड मैच में उनको चार ओवर में फोर्टी नाइन रन पड़ गए थे और गाइस उन्होंने तीन विकेट्स टोटल निकाले। इनका पिछले मैच का बैटिंग स्कोर दिखा दूं गाइस, माफ करना भूल गया मैं, ट्वेंटी सिक्स रन बनाए थे इन्होंने ग्यारह गेंदों में, तीन छक्के लगाए थे, तो शायद इनको प्रमोट भी टीम कर सकती है अगले मैच के लिए।
ईश सोधी की बात करेगा इस तो चार ओवर फोर्टी रन एक विकेट, तीन ओवर तेईस रन कोई विकेट नहीं, चार ओवर छत्तीस रन कोई विकेट नहीं। तो एक ऐसा स्पिनर है जिसे जो तीन ओवर चार ओवर हर मैच में डाल रहा है पर इसको ज़्यादा विकेट या फिर ज़्यादा सक्सेस नहीं मिल रहा है। तो शायद कोई बेटर स्पिनर अगर टीम के पास हो तो शायद रिप्लेस कर सकती है या फिर इसी के साथ कंटिन्यू टीम को करना पड़ेगा। फिर भी शेल्डन कॉट्रेल को आप लोग स्मॉल लीग में पिक कर सकते हो, क्वालिटी प्लेयर है और इस पिच पे पेसर्स को थोड़ा हेल्प आपको मिलता हुआ मिल जाएगा स्टार्टिंग में, तो ये शेल्डन कॉट्रेल गेम में आ सकते हैं। रयाद एमरेट गाइस अच्छी गेंदबाजी कर इस टीम की ओर से, पहले मैच में चार ओवर सोलह रन एक विकेट, सेकंड मैच में तीन ओवर इकतीस रन तीन विकेट, थर्ड मैच में चार ओवर सोलह रन एक विकेट, तो रन भी नहीं दे रहे प्लस विकेट्स ले रहे, डेट में अच्छी गेंदबाजी कर रहे, बल्लेबाजी भी अच्छी कर लेते, लो डाउन ऑर्डर दस पंद्रह रन का कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। तो स्मॉल लीग के लिए एक बहुत बेहतर ऑप्शन होने वाला है इस टीम की ओर से। गाइस उसके बाद जॉन रस जागेसार पहला मैच नहीं खेले, सेकंड मैच में चार ओवर तेईस रन कोई विकेट नहीं, थर्ड मैच में चार over thirty twenty nine run two wickets, तो गाइस अच्छा गेंदबाजी ये कर रहा है और राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी कर लेता है, बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहा है, अब तक अच्छा लगा है और कंटिन्यू करने वाला है। इस पिच में थोड़ा मुश्किल होने वाला है गेंदबाजी करना, बल्लेबाजी यहाँ पे अच्छी होती हुई दिख सकती है और इसको ज़्यादा रन पड़ते हुए दिख सकते हैं। Sohail Tanvir first match four over twenty five run two wicket, second match नहीं खेला, थर्ड मैच में four over forty one run two wickets, तो गाइस ये विकेट लेता है, चार विकेट दो मैचेस में निकाल चुका है, तो स्मॉल लीग के लिए ऑब्वियस चॉइस होने वाला है क्योंकि ये बल्लेबाजी भी आपको अच्छी खासी देने वाला है। तो गाइस इस पे इस टीम के कुछ बेंच पे आपको कुछ प्लेयर्स मिल जाएंगे, शायद इनमें से कोई प्लेयर आपको अगले मैच में खेलता हुआ मिल जाए, बट उतना कोई प्रॉमिसिंग प्लेयर इस टीम में नहीं लग रहा है। एक निक के लिए जो न्यूजीलैंड से आते, एक मैच खेले थे जिसमें उन्होंने पाँच रन बनाए थे, बाकी दो मैचेस में इनको चांस नहीं मिला। Left hand batsman left arm orthodox है, शायद ये प्लेयर प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हो सकता है क्योंकि बैटिंग पिच होगी तो ये एज अ बैट्समैन अच्छा करता हुआ दिख सकता है। इसके अलावा गाइस जामार हैमिल्टन खेले थे दो मैचेस में और कोई अच्छा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस नहीं था, थर्ड मैच में इनको चांस नहीं मिला। बाकी डोमिनिक ड्रेक्स खेले थे, पहला मैच खेले खेले नहीं सॉरी गाइस, और सेकंड मैच में आठ रन एक विकेट, थर्ड मैच नहीं खेले। उसके बाद गाइस अल्जारी जोसेफ पहले मैच खेले four one forty four over forty run एक विकेट और उसके बाद कोई भी मैच नहीं खेले। उसके बाद गाइस इमरान खान, इनको अब तक चांस नहीं मिला है, अच्छी गेंदबाजी करते, शायद हम लोगों को सोधी के जगह पे इस प्लेयर को प्लेइंग इलेवन में लेती हुई टीम दिख जाएगी क्योंकि अच्छा स्पिन कर लेता है और इसका रिकॉर्ड भी अच्छा है सीपीएल में। तो चलो गाइस अब हम लोग बात करने वाले सेकंड टीम के बारे में, बारबाडोस ट्राइडेंट्स के बारे में। तो इस बारबाडोस ट्राइडेंट्स की बात करें तो रिसेंट रिजल्ट उनका देख सकते हो, पहला मैच वो जीत गए थे तो अगले दो ही मैच दोनों मैचेस वो हार चुके हैं। जो इनका पिछला मैच था ट्रिनबागो नाइट राइडर्स के साथ वो हार के आए वहाँ से, तो इनको उम्मीद होगी कि ये बेटर परफॉर्म करेगी। बेटर टीम है ये Saint Kitts and Nevis Patriots से बेटर टीम है, इनके ऑलमोस्ट सारे जगह पे इनको अच्छे प्लेयर्स मिल जाएंगे, अच्छे ऑलराउंडर्स इनके पास, अच्छे स्पिनर्स इनके पास, अच्छे बल्लेबाज इनके पास। सिर्फ वो कैप्टनसी में कहीं ना कहीं कमी पड़ रही है, अच्छी कैप्टनसी जेसन होल्डर नहीं कर पा रहे। पिछले मैच में भी इनके पास अच्छा चांस था जीतने का, बट इनके कैप्टनसी की वजह से कहीं ना कहीं टीम हार गई, उस पर हम लोग आगे बात करेंगे। गाइस इनकी ओर से जॉनसन चार्ल्स ओपनिंग करते हैं, दोनों मैचेस में, पिछले दोनों मैच में बहुत अच्छे लगे, फॉर थर्टी फाइव रन और fifty two run thirty three बॉलों में, तो ऐसी ऑब्वियस चॉइस होने वाला है स्मॉल लीग में और इस पिच में।
और भी ज़्यादा हेल्प मिलेगी बल्लेबाजों को तो और भी अच्छा करते हुए जॉनसन चार्ल्स दिख जाएंगे। इनके लिए बहुत बड़ी दिक्कत हो रही कि शे होप का फॉर्म, पहले मैच में तीन रन, सेकंड मैच में नाइनटीन रन, थर्ड मैच में थर्टी सिक्स जरूर बनाए, पर थर्टी एट गेंद लग गई उनको और उसी वजह से टीम हार गई थी, क्योंकि इनको बड़ा score I think one seventy plus score chase करना था और थर्टी सिक्स रन बनाए शे होप ने थर्टी एट गेंदों में, तो बहुत मुश्किल हो गया था इनके लिए फिर बाद में चेस कर पाना। तो शे होप का फॉर्म यहाँ पे दिक्कत क्रिएट कर रहा है इनके लिए, बट इस पिच पे शायद अच्छा करे और इस प्लेयर का फॉर्म अगर आ जाता है तो ये टीम और भी अच्छा कर सकती है। कोरी एंडरसन वन डाउन आते हैं, ये ओवरसीज प्लेयर है, बट अब तक किसी भी डिपार्टमेंट में अच्छा नहीं कर पाए, इनको गेंदबाजी नहीं मिल रही। बल्लेबाजी की बात करें तो पिछले मैच में रनआउट हो गए थे, पहले दो मैच में उतना अच्छा नहीं कर पाए, तो शायद रिप्लेसमेंट इनका ढूंढ सकती है, बट इनसे बेटर कोई रिप्लेसमेंट इस टीम के पास नहीं होगा, तो यही टीम यही प्लेयर के साथ कंटिन्यू करेगी। काइल मेयर्स पहले मैच में बहुत अच्छे लगे, बट पिछले दो मैचेस में उतने अच्छे नहीं लगे। जरूर पिछले मैच में गेंदबाजी अच्छी करी थी, विकेट नहीं मिला था, बट स्टार्टिंग के एक दो ओवर में इन्होंने गेंदबाजी अच्छी करी थी, तो शायद इसके साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। जेसन होल्डर अब तक इस टीम के बेस्ट प्लेयर रहे हैं, थर्टी एट रन पहले मैच में, सेकंड मैच में ट्वेंटी सेवन रन, थर्ड मैच में थर्टी फोर रन नाइनटीन गेंदों में नॉट आउट, तो बहुत तगड़े फॉर्म में विकेट्स ले रहे हैं। पिछले मैच में हमारे वाइस कैप्टन भी थे ड्रीम इलेवन और my11circle पे, और फिर से हम लोग इनके साथ कंटिन्यू करने वाले हैं क्योंकि अच्छे तगड़े फॉर्म में चल रहे हैं और शायद आप लोग कैप्टन भी करने का सोच सकते हो। जोनाथन कार्टन तीनों मैच में फेल हो चुके हैं, पाँच छः नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं। कल के मैच में तो इनको जेसन होल्डर के ऊपर प्रमोट करा किया गया था, बट वहाँ पे भी ये फेल हो गए थे। एशले नर्स मोस्टली आपको गेंदबाजी से पॉइंट देते बट बल्लेबाजी भी अच्छी कर लेते, फोर रन, सिक्सटीन रन और ट्वेंटी वन रन। तो पिछले मैच में ट्वेंटी वन रन बनाए थे बारह गेंदों में, तो अच्छे डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए भी आप लोग चूज कर सकते हो। रेमन रिपर बल्लेबाजी से बिल्कुल अच्छा नहीं कर रहे, मोस्टली ये गेंदबाजी से पॉइंट देंगे। मिचेल सैंटनर का पहला मैच अच्छा गया था, ट्वेंटी रन, सेकंड मैच में आठ रन, थर्ड मैच में बल्लेबाजी नहीं मिली। राशिद खान के पहले मैच में ट्वेंटी सिक्स रन, बाकी दो मैचेस में बल्लेबाजी नहीं मिली। और हेडन वॉल्श के पहले मैच में चार रन, बाकी दो मैचेस में बल्लेबाजी नहीं मिली। तो इस इनकी बॉलिंग सेक्शन की बात कर लेते हैं। इनकी ओर से गाइस काइल मेयर्स, जैसे कि मैंने बोला, पहले मैच में टू ओवर ट्वेंटी थ्री रन कोई विकेट नहीं, सेकंड मैच में गेंदबाजी नहीं, थर्ड मैच में तीन over twenty five run zero wicket. तो गाइस इसमें जो तीन ओवर्स डाले थे अच्छी गेंदबाजी करी थी, अच्छे विकेट टेकिंग चांसेस इन्होंने क्रिएट करे थे, बट लक फैक्टर की वजह से इनको विकेट नहीं मिली, बट फिर भी ये कंटिन्यू कर सकते हैं। जेसन होल्डर पहले मैच में कोई विकेट नहीं मिला था, चार over twenty one run, second match में सिर्फ एक ओवर मिला, सिर्फ पाँच ओवर का मैच हुआ था इसलिए, और थर्ड मैच में four over thirty seven run एक विकेट। तो गाइस ये बंदा अच्छा कर रहा है और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का बेस्ट दावेदार होने वाला है। मिचेल सेंटनर पहले मैच में चार और अठारह रन, सेकंड मैच में कोई गेंदबाजी नहीं मिली और थर्ड मैच में सिर्फ एक ओवर इनको दिया जिसमें उनको नाइनटीन रन गिर गए थे। अच्छे प्लेयर हो सकते हैं गाइस, बल्लेबाजी कर लेते, गेंदबाजी कर लेते, स्मॉल लीग के अच्छे पिक हो सकते, ग्रैंड लीग में जरूर आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए सोच सकते हो। राशिद खान बेस्ट स्पिनर इस टीम की ओर से, चार ओवर ट्वेंटी सेवन रन दो विकेट पहले मैच में, सेकंड मैच में दो विकेट, थर्ड मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला। इसीलिए हम लोगों ने इसको इस बंदे को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं किया था हमारी टीम में, क्योंकि हमें पता था उतना इंप्रेस नहीं कर पाएगा, हम लोगों ने इसलिए जेसन होल्डर को किया हुआ था वाइस कैप्टन। उसके बाद एशले नर्स एक ओवर दस रन पहले मैच में, सेकंड मैच में कोई ओवर नहीं मिली और थर्ड मैच में चार ओवर्स इनको मिले, उसमें ट्वेंटी रन देके एक विकेट इस बंदे ने निकाला। तो शायद फिर से कंटिन्यू करेगा। इस पिच पे मुश्किल होने वाला है स्पिनर्स के लिए थोड़ा सा, जो क्वालिटी स्पिनर हो गए वही अच्छा करेंगे, तो शायद इसको गेंदबाजी ज़्यादा नहीं मिलेगी। तो देख के चलना गाइस इस चीज़ को। अगर आप लोग स्मॉल में पिक करना चाहते हो तो ये ध्यान में रखना कि इसको शायद पूरे ओवर्स नहीं मिलेंगे। हेडन वॉल्श पिछले सीजन का ये हाईएस्ट विकेट टेकर था और इस सीजन के इसके स्टैट्स देखो, पहले मैच में सिर्फ दो ओवर्स इसको मिले, सेकंड मैच में इसको गेंदबाजी नहीं मिली, थर्ड मैच में सिर्फ एक ओवर इसको मिला जिसमें नाइन रन दिए। तो गाइस क्वालिटी स्पिनर है, इंटरनेशनल लेवल पे खेलता है वेस्ट इंडीज़ के लिए, पिछले सीजन के हाईएस्ट विकेट टेकर है, बट फिर भी इस टीम की ओर से इसे अच्छे से चांसेस नहीं दिए जा रहे। कहीं ना कहीं कैप्टनसी का इशू हो रहा है, जो क्वालिटी प्लेयर्स है, क्वालिटी बॉलर्स है, उनको अच्छे से ओवर्स नहीं मिल रहे। अगर देखो कल राशिद खान को सिर्फ तीन ओवर्स दिए, जो लास्ट ओवर था राशिद खान का वो तो पूरा करवाया नहीं, तो कौन सी टीम राशिद खान से पूरे चार ओवर नहीं करवाएगी, क्योंकि एक ओवर में भी ये गेम चेंज कर सकता था राशिद खान इस टीम के लिए, बट कहीं ना कहीं कैप्टनसी लैक हो रही है जेसन होल्डर की। रेमन रिपर गाइस पहले वो मैच में तीन over twenty seven run, second match में एक विकेट निकाला था एक ओवर में, वो थर्ड मैच में चार ओवर सत्तालीस रन देके एक विकेट। तो रेमन रिपर से बेटर था कि राशिद खान की फोर्थ ओवर करवा लेते और कहीं ना कहीं राशिद खान एक दो विकेट निकाल सकता था लास्ट ओवर में, बट जेसन होल्डर की कैप्टनसी कहीं ना कहीं लैक कर रही है और इसी वजह से हमें हेडन वॉल्श का अच्छा यूज़ जेसन होल्डर नहीं कर पा रहे, राशिद खान का भी अच्छे से यूज़ नहीं कर पा रहे थे। दो तीन प्लेयर्स पर अच्छे से फोकस करेगी टीम तो ये टीम अच्छा कर सकती है। इनके बेंच पे अगर देखो तो गाइस शामरा ब्रुक्स बेटर प्लेयर है, सीपीएल के स्टैट्स अच्छे हैं, बट इनको भी अब तक चांस नहीं मिला है। बाकी के तीन प्लेयर्स इनको भी अब तक चांस नहीं मिला है। नईम यंग अच्छा ऑलराउंडर है, अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेल के आया है हुआ है, लिस्ट के अच्छे स्टैट्स है, सीपीएल का कोई भी अब तक मैच इसने नहीं खेला हुआ है। तो चलो गाइस अब हम लोग माई इलेवन सर्कल और ड्रीम इलेवन की टीम बना लेंगे। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हो विकेट कीपर सेक्शन में आपको तीन प्लेयर्स अच्छे मिल जाएंगे, इवन चार प्लेयर्स मिल जाएंगे जो प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हो सकते हैं। ये चार प्लेयर्स गाइस, इनमें से गाइस ऑब्वियस चॉइस हो गया आपके जॉनसन चार्ल्स, इनको लेना ही लेना है, बहुत अच्छे फॉर्म में। इनके अलावा दिनेश रामदीन जो पिछले सीजन में अच्छा खेले, पिछले मैच में अच्छा खेले थे गाइस, इनको भी ट्राई कर सकते हो अगर आप लोग ट्राई करना चाहते हो, बट पाँच छः नंबर पे खेलेंगे। इनके अलावा शाई होप जो ओपनिंग करेंगे और शायद इस मैच में अच्छा कर सकते हैं, इसलिए मैं उनके साथ जा रहा हूँ। इसके अलावा आपको जोशुदा सिल्वा एक अच्छा ऑप्शन मिल जाएंगे वन डाउन, बट एक मैच को छोड़े तो उतना अच्छा नहीं लगे। दिनेश रामदीन को भी ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग के लिए या फिर स्मॉल लीग के लिए। बॉलिंग बैटिंग सेक्शन में गाइस एविन लुइस और क्रिस लिन, ये दोनों ऑब्वियस चॉइस होने वाले मेरे लिए इस मैच के लिए, क्योंकि दोनों में से कोई ना कोई एक बंदा अच्छा करता हुआ दिख सकता है, क्योंकि ये पिच इनको सूट करने वाली और मैं ग्रैंड लीग में दोनों को ट्राई करने वाला हूँ as a captain vice captain. इनके अलावा बेन डंक ट्राई कर सकते हो, चार नंबर पे खेलेंगे, फिलहाल हम लोग नहीं लेंगे उनको, आप लोग जरूर ट्राई कर सकते हो। इसके बाद ये दो तो आपको प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं दिखेंगे, अब तक नहीं खेले, शायद शामरा ब्रुक्स अगले मैच में खेल सकते हैं, बट फिलहाल के लिए नहीं खेले। कैरन पॉल पिछले मैच में खेले थे बट अच्छे नहीं लगे, शायद निक केली को चांस मिल सकता है, तो ये भी अच्छा डिफरेंशियल पिक हो सकता है ग्रैंड लीग के लिए।
ऑलराउंडर सेक्शन सेक्शन में guys Rayad Emrit obvious choice, Jason Holder, Mitchell Santner, उसके बाद ये तीन प्लेयर्स तो ऑब्वियस चॉइस है। अभी आपको किसे लेना है? काइल मेयर्स आपको वन डाउन बल्लेबाजी देंगे या फिर टू डाउन बल्लेबाजी देंगे, प्लस दो तीन ओवर्स देंगे, बट अच्छा नहीं लगे, इंप्रेसिव परफॉर्मेंस इनका नहीं रहा है, तो इनको नहीं लेंगे फिलहाल के लिए। उसके बाद कोरी एंडरसन तीनों मैचेस में फेल है, बट ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, ये पिच इनको सूट कर सकती है और ग्रैंड लीग में अच्छा कर सकते हैं, फोर्टी या फिफ्टी रन भी बना दिए तो आपका काम ग्रैंड लीग में हो जाएगा, तो इनके बारे में सोच सकते हो। रेमन रिपर मोस्टली गेंदबाजी से पॉइंट देते हैं, बट गेंदबाजी भी इनकी उतनी इंप्रेसिव नहीं रही है। जोनाथन कार्टर बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं चल रहे, तीनों मैचेस में फ्लॉप गए, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो एज अ डिफरेंशियल प्लेयर। तो इस बॉलिंग सेक्शन में आते हो तो शेल्डन कॉटरेल, राशिद खान, सोहेल तनवीर, इन तीनों को पिक कर लेते हैं हम लोग, तीनों अच्छे करेंगे। Rashid Khan best player bowler इस टीम की ओर से, शेल्डन कॉटरेल स्टार्टिंग में अच्छा करते हुए दिख सकते हैं, पिच में बाउंस मिलेगा इनको तो ये अच्छा करेंगे, सोहेल तनवीर भी अच्छा करेंगे, प्लस हम लोगों को बल्लेबाजी से पॉइंट दे देंगे। अगर और, और कोई गेंदबाज पिक करना चाहते हो तो आशले नर्स अच्छे पिक हो सकते हैं, दो तीन ओवर्स प्लस कुछ बल्लेबाजी आपको देंगे। जॉन रस जागेसार पिछले दो मैचेस में अच्छे लगे, इनको पिक कर सकते हो। इनके अलावा हेडन वॉल्श इनका यूज नहीं हो रहा है अच्छे से, बट ग्रैंड लीग में रोटेट जरूर ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा कोई और प्लेयर आपको नीचे नहीं मिलेगा। तो गाइस मैं एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज के साथ जाऊंगा क्योंकि बैटिंग पिच होगी तो यहाँ पे बल्लेबाजी अच्छी देखने को मिल सकती है। तो ये साढ़े आठ क्रेडिट बचे, इसमें बेंडिंग तो मुझे नहीं मिलने वाला। ऑलराउंडर सेक्शन में कोई मिलता है तो मैं पिक जरूर कर लूँगा। तो इस फिलहाल तो मैं काइल मेयर्स के साथ जा रहा हूँ, या फिर मैं जाना चाहता हूँ जोनाथन कार्टर के साथ। मुझे कोरी एंडरसन चाहिए था या फिर मुझे बेन डंक चाहिए था, बट क्रेडिट की इशू हो रहा है इसलिए मैं उसे पिक नहीं कर सकता हूँ। दिनेश रामदीन भी नहीं ले सकता हूँ क्योंकि वो भी नाइन का क्रेडिट है। तो फिलहाल मुझे काइल मेयर्स ही मिल जाएगा जो हार्ड हिटिंग कर सकता है, दो तीन ओवर्स डाल देगा, एक विकेट ले लेता है, बीस पच्चीस रन भी बना देता है, तो अपना काम स्मॉल लीग में हो जाता है। तो गाइस ये होने वाली टीम preview देख सकते हो। अब यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन किससे कर सकते हो इस मैच के लिए। ग्रैंड लीग के लिए तो दो ऑब्वियस, ये दो ऑब्वियस चॉइस आपको ट्राई करने ही करने हैं ग्रैंड लीग के लिए। ग्रैंड लीग में बहुत अच्छे होने वाले दोनों प्लेयर्स। स्मॉल लीग के लिए किसे पिक करोगे? एक है जेसन होल्डर जो अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन हो सकते हैं स्मॉल लीग के लिए, बॉलिंग प्लस बल्लेबाजी दोनों दे रहे हैं आप आपको और पूरे देने वाले, बल्लेबाजी भी पूरी करेंगे और गेंदबाजी से भी तीन से चार पूरे चार ओवर डालेंगे, तो ये अच्छे पिक हो गए। उसके बाद राशिद खान, ये भी अच्छे पिक हो सकते हैं क्योंकि इस पिच पे बाउंस जरूर इनको मिलने वाला है। हाँ बल्लेबाजी जरूर अच्छी होगी बट यहाँ पे ये अच्छे पिक हो सकते हैं, बाउंस अच्छा मिलेगा। उसके बाद ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छा ऑप्शन है शेल्डन कॉटरेल। स्टार्टिंग में इसको अच्छी हेल्प मिलने वाली स्टार्टिंग के एक दो ओवर्स में, और ये विकेट टेकर है, दो तीन विकेट्स ये दो ओवर्स में निकाल सकता है। तो शेल्डन कॉटरेल बहुत अच्छा डिफरेंशियल पिक हो सकता है। मोस्टली ट्राई करना ड्रीम इलेवन में इसे एज अ कैप्टन ट्राई करने का ग्रैंड लीग में। बाकी ये दो प्लेयर्स को आप लोग ट्राई करना ही करने, इनको ट्राई करना है, और ऊपर के दो प्लेयर्स को भी ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, जॉनसन चार्ल्स और Shai Hope as a captain vice captain grand league के लिए। अभी स्मॉल लीग के लिए तो मोस्टली लोग आएंगे जेसन होल्डर के साथ, इवन लुइस के साथ और राशिद खान के साथ, ये तीनों प्लेयर के साथ ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन से आपको दिखने को मिल जाएगी। इनके वाला अगर आप लोग रिस्क लेना चाहते हो तो आप लोग क्रिस लिन को ट्राई कर सकते हो, आप लोग जॉनसन चार्ल्स को ट्राई कर सकते हो, जेसन होल्डर को तो हम लोगों को ट्राई करना ही करना है। तो जय मैं ऑप्शन भी आपको दे सक दे चुका हूँ स्मॉल लीग के लिए, ग्रैंड लीग के लिए, उस हिसाब से टीम बनाना, क्योंकि पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था अगर कैरन पोलार्ड टीकेआर की पहली बल्लेबाजी होती है तो कायरन पोलार्ड को कैप्टन जरूर ट्राई करना, वो अच्छा कर सकता है और पिछले मैच में उन्होंने उसने बहुत अच्छा किया। तो चलो गाइस अब हम लोग ड्रीम इलेवन की टीम बना लेते हैं। तो गाइस आपको विकेट कीपर सेक्शन में दिख रहे होंगे जॉनसन चार्ल्स, शे होप, दिनेश रामदीन, जो जोसुआ सिल्वा, चारों प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हो सकते हैं। तो इस इनमें से किसे पिक कर सकते हो? मैं तो दोनों को पिक करना चाहता हूँ, जॉनसन चार्ल्स को भी, शे होप को भी। पर देखते हैं इस क्रेडिट का क्या इशू होने वाला है। तो फिलहाल हम लोग दोनों में से किसी को भी पिक नहीं करने वाले, हम लोग बाद में देखेंगे कि कौन हमारे टीम में सूट होने वाला है। तो वही स्टार्ट करेंगे क्रिस लिन, एविन लुइस, से दोनों प्लेयर्स मुझे टीम में, में होने चाहिए क्योंकि दोनों अच्छा कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक अच्छा जरूर कर सकता है। तो आप लोग कोई एक किसी एक के साथ जा सकते हो, अलग अलग दो टीम बना के। ऑलराउंडर सेक्शन में गाइस जेसन होल्डर, सोहेल तनवीर दो ऑब्वियस चॉइस है जो मुझे टीम में होने चाहिए। बॉलिंग सेक्शन में राशिद खान, शेल्डन कॉट्रेल, ये दोनों मेरे टीम में होने चाहिए। उसके बाद नीचे आपको एक मिल जाएगा रयाद एमरिट। तो गाइस ये सात प्लेयर्स प्लेइंग इलेवन का हिस्सा होने चाहिए यहाँ पे अपने टीम में होने चाहिए स्मॉल लीग के लिए। इनके अलावा गाइस अगर यहाँ पे आओ तो जॉनसन चार्ल्स, शे होप में दोनों को पिक कर लेता हूँ। मुझे दोनों बल्लेबाज चाहिए क्योंकि यहाँ पे बल्लेबाजी अच्छी होती हुई दिख सकती है। शे होप और जॉनसन चार्ल्स दोनों अच्छा करते हुए दिख सकते हैं। तो हमारे पास बचे साढ़े पंद्रह पॉइंट, तो मुश्किल होने वाला हमें शेल्डन कॉट्रेल या फिर राशिद खान दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करना पड़ेगा। तो किसी भी एक को ड्रॉप कर दो गाइस, कोई भी अच्छा हो सकता है। शेल्डन कॉट्रेल भी अच्छा करता है, राशिद खान भी अच्छा कर सकता है। मैं फिलहाल शेल्डन कॉट्रेल को ड्रॉप करना चाहूँगा, राशिद खान से मुझे ज़्यादा उम्मीद है क्योंकि मुझे बल्लेबाजी से भी कुछ पॉइंट्स दे सकता है। तो गाइस ऑलराउंडर सेक्शन में आठ पॉइंट से मैं ले लूँगा काइल मेयर्स को, आठ क्रेडिट में मिल जाएगा, प्लस ये आपको वन डाउन बल्लेबाजी दे देगा, प्लस आपको दो से तीन ओवर्स डाल के दे देगा, तो कुछ अच्छा कर सकता है आपके लिए। उसके बाद मैं यहाँ से नीचे ले लूँगा गाइस एक प्लेयर को, लाइक बेन डंक को। बेन डंक को अगर ले लेता हूँ मैं तो यहाँ से मुझे एक बल्लेबाज और अच्छा मिल जाएगा जो चार नंबर पे खेलेगा। अभी हम लोग को लेना है एक बॉलर, तो साढ़े आठ के क्रेडिट में आप लोग किसी भी बॉलर को पिक कर सकते हैं। एक्सटेंडर्स अच्छा हो सकता है आपके लिए, हेडन वॉल्श अच्छा हो सकता है, रिमन रिपर को भी ट्राई कर सकते हो अगर ट्राई करना चाहते हो तो, बाकी आपकी इच्छा होने वाली है। फिलहाल तो मैं नहीं करूँगा, मैं हेडन वॉल्श के जगह पे मैं जाऊँगा एशले नर्स के साथ क्योंकि वो बेटर है बल्लेबाजी प्लस गेंदबाजी से मुझे दोनों देगा। तो ये हमारी हो गई ड्रीम इलेवन की टीम। क्रेडिट का बहुत ज़्यादा इशू होने वाला है, मुझे दोनों प्लेयर्स चाहिए थे, मुझे दोनों क्रिस लिन और इवन लुइस भी चाहिए थे, इसलिए मुझे शेल्डन कॉट्रेल को गंवाना पड़ा। बट अगर आप लोग शेल्डन कॉट्रेल को लेना चाहते हो तो आप लोग जॉनसन चार्ल्स को सेक्रीफाइस कर सकते हो या फिर आप लोग इन दोनों में से किसी एक को सेक्रीफाइस कर सकते हो। इस टीम में ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन मैं बता चुका हूँ, फिर भी यहाँ पे बता देता हूँ। जेसन होल्डर बेस्ट ऑप्शन, इनके अलावा राशिद खान वाइस कैप्टन अच्छे हो सकते हैं, क्रिस लिन, एविन लुइस दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हो, मोस्टली क्रिस लिन, एविन लुइस को ट्राई कर सकते हो वीसी के लिए, और गाइस जॉनसन चार्ल्स को भी वीसी के लिए ट्राई कर सकते हो, शेव को भी ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग में क्या रोटेट करना है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। मोस्टली टीम ज़्यादा चेंज मत करो, एक या दो डिफरेंशियल प्लेयर अपनी टीम में रखो जिनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा है बट बेटर कर सकते हैं, तो उनको रखो इस टीम में, और कैप्टन वाइस कैप्टन सिर्फ रोटेट करो। तो कैप्टन वाइस कैप्टन आप लोग इन दोनों में इन दोनों इसमें और इन दोनों में रोटेट कर सकते हो, प्लस राशिद खान। तो कुछ कितने प्लेयर हो गए आपके, ये छः प्लेयर्स। इन छः प्लेयर्स में आप लोग कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी रोटेट कर सकते हो ग्रैंड लीग के लिए। और एक प्लेयर है शेल्डन कॉट्रेल, उसे भी ध्यान में लेके चलना, क्योंकि वो स्टार्टिंग के दो तीन ओवर में आपको दो तीन विकेट्स जरूर निकाल के दे सकता है, चांसेस बहुत हाई है, तो उसे भी ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर ट्राई कर लेना। तो कुछ इस तरीके से टीम बनेगी गाइस। फाइनल टीम में तो आपको टेलीग्राम पे ही दूंगा, बट सारे एनालिसिस के बेस पे आप अपने अच्छे से टीम बनाओ, ग्रैंड लीग के लिए ट्राई करो, ग्रैंड लीग में अच्छे चांसेस आपके बन सकते हैं। तो चलो जल्दी से हम आप लोग हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लो, अगर आप लोगों ने किया नहीं होगा तो लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सेकंड, हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा दो, वीडियो को लाइक कर दो। तो गाइस ये दो चार चीज़ें याद से कर दो और गाइस मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मैच के साथ।